हलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट दूसुफ जैक्स और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इतने केटेगरिस के रॉम होते हैं इसके आपने सुनाय है श्तों बीटा रॉम कस्टम ओसके बाद ओलफा रॉम बीटा ग्लोबल रॉम बीटा पड़िकृपक बेटा क्लोस रॉम nesting वहीं हैं वहीं और किसे तरह से वर्क करते है इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ों को डीटेल से जानेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्टॉक रॉम के बारे में तो यह स्टॉक एंड्रोइट से आप मत जोड़ लेना स्टॉक रॉम एक तरह का रॉम होता है जो जब आप कोई भी फोन खरीदते हो तो जब डबे से आप फोन को निकालते हो तो उसमें एक आपको OS दिख जाता है एक रॉम दिख जाता है complete तो वो आपका होता है stock रॉम यानि कि stock रॉम वो होता है जो जैसे आप फोन खरीदते हो तो box जो रॉम आपको मिलता है फोन के अंदर पहले से company के थुरू डालावा वो हो जाता है आपका stock रॉम ठीक है उसके बाद आता है official रॉम वो सारे रॉम होते हैं जो के उस company के manufacturer जो है आपके लिए बनाते हैं आगे का updates अब जैसे Samsung का phone है आप तो Samsung ने अपना कोई रॉम दिया उसके अंदर जैसे Xiaomi का phone है तो Xiaomi ने अपना रॉम दिया MIUI 9 का फिर उसमें update उन्होंने दिया तो आपके phone पे एक update आया क्या आपके MIUI 9 में नया update आया है तो यह हो गया official ROM इसके बाद आता है अनोफिशियल रॉम क्या होता है तो अनोफिशियल रॉम जो होता है वो सिमिलर रॉम के जैसा बट उसे कोई भी आदमी ऐसे ही बना देता है जैसे कि आप WhatsApp के example लो तो मानलो कि WhatsApp एक ROM है तो WhatsApp जो है वो एक official ROM है ठीक है एक company ने उसको बनाया है अब कोई company क्या करती है कि WhatsApp का duplicate बना देती है ठीक है एकदम similar to WhatsApp तो वो हो जाता है unofficial ROM ठीक है अब उसी के बाद एक आता है आपको custom ROM तो custom ROM और unofficial ROM में फर्क है वो यह है दोनों ही दूसरे के बनाये हुए है बट फर्क यह है कि जैसे मानलो कि एक WhatsApp है WhatsApp का duplicate आया जो कि similar same to same WhatsApp वाले feature दे रहा है ठीक है तो वो हो गया आपको unofficial ROM ठीक है unofficial WhatsApp उसी के जैसा आप जानते हो GB WhatsApp जिसके अंदर WhatsApp के feature होते हैं और 3775 extra feature होते हैं तो वो actually हो जाता है custom ROM उसको example के तौर पर आप ले सकते हो custom ROM अब जैसे कि मैं बहुत सारे ROM मैंने देखे हैं like micromax के phone में Samsung के phone में Xiaomi का MIUI 9 चड़ा दिया लोगोंने तो वो हो गया unofficial ROM और साथ में extra features दे दिये जो कि उस phone में पहले से नहीं थे तो वो हो गया custom ROM ठीक है अब आपको देखते हो कि आप अपनी किसी phone को मानलो कि आपका phone के अंदर Android 6 दला हुआ है तो आपको 7 डालना है company ने बनाया ही नहीं तो आपने बाहर से कहीं से डाउनलोड कर लिया ठीक है अब वो same similar work कर रहा है जैसे कि आपका 6 कर रहा था बस उसमें 7 लिखा हुआ है सब कुछ 7 वाज़े theme वगए आपको मिल गए तो वो हो जाएगा unofficial लेकिन उसके अंदर अगर आपको कुछ extra features मिल गए तो फिर वो हो जाएगा custom ROM उसके बाद आता है ported ROM तो ported ROM को समझाने के छोटा सा example है इसका टोपी उसके सर मतलब यह है कि अगर आप कोई ROM लेते हो ठीक है बट same components के साथ same hardware specifications के साथ एक दूसरा phone है ठीक है और उसके लिए एक update आया हुआ है तो आप उस update को custom ROM के जैसा बना करके मतलब अपने phone में चड़ा लो जिसके लिए वो बना ही नहीं था जबरदस्ती तो वो हो जाता है ported ROM क्या हो जाता है ported ROM तो यही ported ROM की कहानी अब आप कहोगे कि ported ROM, custom ROM, unofficial ROM सब तो similar हो रहा है भाई तो नहीं यार थोड़ा थोड़ा फर्क है और थोड़ा थोड़ा फर्क के वज़े से नाम बदल गया है और दिमाग का धही हो गया है आगे बढ़ते हैं इसके बाद ROM के initial period शुरू होती है कि जब ROM जो बनता है तो कैसे बनता है सबसे पहले आता है alpha ROM आप लोग जानते है न उनको वो ROM दिया जाता है सिर्फ मतब सिर्फ alpha को दिया जाता है लेकिन वो लीग हो जाता है हमेशा और बहुत सारे जो beta tester है वो भी उसको आराम से TWRP recovery के थुरू बोटर अनलॉक करने के बाद alpha ROM को install करके मज़े ले लेते हैं ठीक है तो यह कहानी हो जाती है alpha ROM बहुत कम करता है alpha ROM के बाद आता है एक ROM जिसका नाम है experimental ROM यह जो होता है यह भी alpha ही ROM है बट यह जो होता है अंडर प्रोसेस में होता है यानि 5% बनाया और टेस्टिंग के लिए दे दिया कि लोग भाई टेस्ट करो और बताओ कि यह ROM कैसा है तो वो हो गया experimental ROM experimental ROM भी बहुत कम लोगों को मिलता है हर केसी को नहीं मिलता है alpha वालों से भी कम लोगों को experimental ROM मिलता है यह शायद उसी team को मिलता है जो team उसको बना रही है या फिर कुछ एक्स्ट्रा जो अच्छे alpha testers है उनको मिल जाता है alpha testers का basically काम यह होता है कि वो initial period में ही problems खोज के आपको बदा दे बट experimental में क्या होता है अब जैसे मतलब खाना पक रहा है तो दाल बनी तो लो यार दाल test करो जारा कैसा है बीच में ही मतलब दाल बन गया अब उसको बाकी का खाना बनाने का बात छोड़ो पहले दाल को test करो वो कैसा है तो यह हो गया experimental ROM एक होता है beta ROM, developer ROM, weekly ROM यह तीनों स्टेज होता है यह भी limited लोगों को मिलता है बट पहले ऐसा था अब क्या हो गया है इसको इसको install करने के पहले क्या था कि आपका bootloader unlock होना चाहिए था बट अब क्या हो रहा है Xiaomi के अंदर और बाकी company को मुझे नहीं पता Xiaomi ने क्या किया है के दो तरह के beta tester बना दिये है ठीक है एक तो वो हो गया जो के public beta है और दूसरा हो गया stable, sorry, close beta तो जो लोग अपना bootloader unlock नहीं किये वे हैं वो भी public beta बन करके उस beta ROM को install कर सकते हैं अपने phone के अंदर बिना bootloader unlock किये लेकिन जो close beta ROM होता है उसको install करने के लिए आपके phone का bootloader जो है वो unlock होना must है, must है, must है, must है, तो यह हो जाता है, अब इसके अंदर भी कुछ categories और हैं, जो कि बहुत minor हैं उसको छोड़ दो, weekly का मतलब यह है कि दो तरह के मतलब beta जो होते हैं, एक होता है कि daily beta update आ रहा है, एक होता है weekly beta update आ रहा है, तो वो सब वो depend करता Xiaomi के उपर कि वो किनको daily beta दे रहे हैं, किनको weekly beta दे रहे हैं, ठीक है, अब finally जाके आता है stable ROM, जो हर किसी को मिलता है, लेकिन कभी-कभी stable ROM में भी बग हो जाते हैं, जैसा कि आज कल हम लोग Xiaomi में experience कर रहे हैं, तो इसलिए Xiaomi ने जो है nightly ROM का अविशकार किया, nightly ROM के अंदर क्या क्या होता है, उसने अविशकार किया या पता नहीं मुझे, nightly ROM के अंदर क्या होता है, कि वो आधा ROM मतलो कि बहुत दिनों से ROM नहीं आ रहा है, कोई update, stable वाला, तो उन्होंने अचानक से update दिया कुछ लोगों को, और तुरत बंद कर दिया उस update को, तो वो हो जाता है nightly ROM, व वाले लोगों के लिए सारे stage वाले ROM बनाता है, जब देखता है कि भाईया ये चाइना में सही वर्थ कर रहा है, तब उसको वो globally launch करता है, और अक्सर चाइना ROM में जादा feature देखने को मिल जाता है, बनिस्बत global ROM के, ऐसा होता है, अब इसके बाद सारे ROMS के लावा आप असलब होता है, कि वो सारे ROMS जिनको इंस्टाल करने के लिए आपका bootloader unlock होना चाहिए, और वो TWRP या आपके PC के थूरू इंस्टाल होंगे, वो सारे हो जाते हैं fast boot ROMS, तो यह थी सारे ROM की कहानी, अब अगर इसके इलावा भी कोई ROM होता है और आपको पता है, तो please comment section में ब